Hello friends, welcome to competition community. आज की जो हमारी चर्चा है वो मुख्य रूप से पंचायती राज यानी स्थानीय स्वशासन यानी लोकल सेल्फ गवर्नमेंट पर हमारी चर्चा रहेगी। देखिए, ये जो लोकल गवर्नमेंट है यानी पंचायती राज है, ये हमारे ADO में 30 नंबर का प्रश्न आता है, 30 प्रश्न आते हैं। ठीक है, ये जो पंचायती राज जो आप देख रहे हैं, इसका जो है ADO का जो वेटेज अगर देखें तो इसमें 30 जो प्रश्न है वो सीधा सीधा किससे, पंचायती राज से आते हैं। मगर सिर्फ क्या ADO में आते हैं क्या? जी नहीं। इसके अलावा एक बहुत ही रेपुटेटेड एक एग्जाम होता है जिसका नाम है सीएमओ। सीएमओ में भी स्थानीय स्वशासन और पंचायती राज से बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं, क्योंकि वहीं वर्क करना होता है जनपद में। उसके अलावा जो पीएससी है और, और व्यापम के और वेरियस जो एग्जाम्स होते हैं उसमें भी पंचायती राज यानी स्थानीय स्वशासन से बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। यानी कुल जमा क्या हुआ, तो ये हुआ कि आपको पंचायती राज का बेसिक आइडिया होना चाहिए, क्योंकि ये लगभग लगभग सभी एग्जाम्स में पूछे जा रहे हैं। ठीक, तो आज की चर्चा रहेगी ये पंचायती राज पर, बेसिक थोड़ा सा हम लोग कवर करेंगे। देखिए, पंचायती राज यानी स्थानीय स्वशासन की बात करें यानी प्रशासन की बात करें तो प्रशासन पहले समझ लीजिए, फिर एक एक चीज को डिकोड करते हैं। प्रशासन कहने का मतलब समाज के विकास के लिए किया जाने वाला प्रयास या समाज के विकास के लिए की जाने वाली जो बॉडी होती है, जो प्रयास करती है, वही प्रशासन कहलाता है। ठीक, तो समाज के विकास के लिए प्रशासन किया जाता है। ओके, तो प्रशासन समझ गए। अब समझते हैं स्थानीय प्रशासन। इससे पहले आप समझिए जो पावर होती है, जो प्रशासन होता है, ये दो प्रकार से बटी होती है। ठीक है, जो शक्तियां होती हैं वो दो प्रकार से बटी होती हैं। एक, जब शक्तियां किसी एक के पास, पास अंतर्निहित हो, जब सत्ता का केंद्रीकरण हो, और एक जब शक्तियां दूसरों में बट जाए, मतलब अपनी पावर को दूसरे में बांट दिया जाए, उसको बोलते हैं सत्ता का विकेंद्रीकरण यानी डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर। ठीक है, पहले आप समझें इसको अच्छे से समझें, फिर हम स्थानीय स्वशासन पर चर्चा करेंगे विस्तार से, क्योंकि ये कहाँ का सीन है, ये यहाँ का है कि यहाँ का है, उसको समझना पड़ेगा। पहले आप समझिए कि सत्ता का केंद्रीकरण है, सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर क्या है। तो जब शक्तियों को अपने अंदर एक ही व्यक्ति, एक ही यूनिट या एक ही इकाई, एक ही संस्था के बाद पास अंतर्निहित रखा जाता है, उसको सत्ता का केंद्रीकरण या सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर कहते हैं। और विकेंद्रीकरण क्या है, जब शक्तियों के अप-, अपने पास पूरा शक्तियां न रख के बांट दिया जाए, निचले स्तर पर भी आपका क्या कहते हैं डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाए, उसको सत्ता का विकेंद्रीकरण यानी आपका सत्ता का, अ, डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर कहते हैं। शक्तियों का बंटवारा क्या करना करके प्रशासन करना क्या कहलाएगा आपका डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर। अब समझिए खेल, देखिए इसमें इस, इसका एक जा-, जीता जागता अगर एग्जाम्पल देखें तो भारत जो है, भारत, भारत, भारत कैसा है तो सत्ता का उसने विकेंद्रीकरण कर दिया है। कई मामलों में ये अच्छा होता है, कई निगेटिव क्लॉज भी है, मगर ज्यादातर चीजें जो है इसकी पॉजिटिव आती हैं। देखिए, एक आदमी के पास शक्ति नहीं है, सब में बटी हुई है, तो मान लीजिए एक कड़ी अगर खराब निकल गई तो बाकी सब तो सही है ना, काम चल जाएगा, है ना। मगर और बाकी अब और देखिए, मान लीजिए सत्ता का केंद्रीकरण कर, कर दिए, अगर राजा यानी जो प्रशासक है वो ठीक रहा तो ठीक है, और मान लीजिए राजा निरंकुश निकल जाए, किसी की सुने ही ना, कोई अंकुश ही ना हो उस पर, एकदम मान लीजिए वो साइको टाइप से हो जाए, तो अगर उसके पास शक्ति का केंद्रीकरण है तो वो बहुत ही राष्ट्र के लिए, राज्य के लिए घातक सिद्ध हो सकता है। ठीक है, ऐसा एग्जाम्पल आप समझ सकते हैं, जैसे केंद्रीकरण किसके पास है, ऐसे एक एग्जाम्पल में देखेंगे तो उत्तर कोरिया जो है वो आप इस तुम्हें कंपेयर करेंगे तो आप सत्ता का केंद्रीकरण यानी सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर में आपको आएगा। वो किम जोंग जो है उनके पास पूरी जो पावर है वो स्टोर है और वो जैसे चाहे वो रूल करते हैं। ठीक, तो आप जान रहे हैं कि कैसा देश होगा फिर, हाँ, फ्रीडम वगैरह चीज़ें तो भूल ही जाइए, जो फंडामेंटल राइट्स है वो तो रहने दीजिए। ठीक, मगर हमारे यहाँ कैसा है, तो हमारे यहाँ जो व्यवस्था है सत्ता का विकेंद्रीकरण है। हमारे यहाँ जो पावर्स हैं वो तीन स्तरों में बटी हुई है। कैसे बटी हुई है, तो सबसे पहले देखिए केंद्र में एक केंद्र सरकार होती है, ठीक, उसने कुछ पावर राज्यों के मुख्यमंत्री यानी राज्यों को देकर रखी है, तो कुछ मामलों में राज्यों को पावर मिली है, और उसके बाद राज्यों ने कुछ पावर जो है वो और निचले स्तर पर दिया है, सबसे निचले स्तर पर दिया है, इसी को स्थानीय सरकारें या स्थानीय स्वशासन के कहा जाता है। तो देखिए जब शक्तियों का बंटवारा निचले स्तर तक किया जाए उसी को ही स्थानीय स्वशासन यानी आपका लोकल सेल्फ गवर्नमेंट कहते हैं। ठीक, और इसी का पार्ट पंचायत है, आगे समझेंगे उसको। तो आप पहले समझे, जब शक्तियों को बांटा जाता है और बांटकर निचले स्तर पर लाएगा, एकदम ग्रास रूट पर, उसी को स्थानीय स्वशासन कहा जाएगा। ठीक, चलिए देखिए उस पर और डेफिनेशन पर चर्चा कर लेते हैं। देखिए जैसे ऐसे बात करें, जब शक्तियों का बंटवारा करके निचले स्तर तक लाकर हम क्या करें, प्रशासन करें, उसको क्या बोलेंगे, स्थानीय स्वशासन कहते हैं। स्थानीय स्वशासन लाने का मतलब देखो एकदम ग्रास रूट पर लेकर आ रहे हैं ना, तो ग्रास रूट मतलब सबसे छोटे लेवल पर ला रहे हैं, तो छोटे लेवल पर लोकतंत्र का विकास करना, लोकतंत्र मतलब लोगों का तंत्र, ठीक, लोगों का विकास, लोग अपने अपनी भागीदारी में अपना जो कंसर्न है वो खुद बताएं, ना कि कोई और बताए। ठीक है, तो लोकतंत्र छोटे एकदम स्थानीय स्तर पर लोकतंत्र की शुरुआत करना ही क्या कहलाएगा, स्थानीय स्वशासन या पंचायती राज कहलाता है। ठीक, लोकतंत्र मतलब आप समझते ही होंगे, लोकतंत्र मतलब लोगों का तंत्र, आपका लोगों का विकास, लोग अपने लिए खुद कानून बनाएं, अपने ही राजा हो जाएं। ठीक, तो ये हो गया आपका स्थानीय स्वशासन। सह देखो सहभागिता मूलक लोकतंत्र की स्थापना, सहभागिता मतलब है सबको मिलजुल कर, ठीक, सबका सब मिलजुल कर क्या करें, अपना विकास करें स्थानीय स्तर पर। सरकार पॉलिसीज जो हैं वो ग्राउंड स्तर, एकदम ग्राउंड स्तर पर आकर बनाए, एकदम ऊपर ऊपर एसी में बैठ कर ना बनाए। ठीक है, ग्राउंड रूट पर जो जनता है वो खुद अपने नियम तय करे, अपनी पॉलिसीज खुद बनाए। ठीक, और यही क्या है आपका स्थानीय स्वशासन। स्व मतलब खुद का, शासन मतलब शासन। ठीक है, स्थानीय मतलब अपना यानी लोकल लेवल पर। ठीक है, ग्रा सहभागिता मूलक यानी ग्रास रूट में जाकर प्रशासन करना है ना, इससे छोटा लेवल अब नहीं हो सकता, अब घर में नहीं घुस जाएंगे बेडरूम, ठीक, इतना ही लेवल होता है प्रशासन का। ओके, उसके बाद देखिए प्रशासन को समाज की निचली अवस्था तक लाना ही स्थानीय स्वशासन कहलाता है। ठीक, तो उम्मीद है आपको थोड़ा बहुत समझ आ रहा होगा।
प्रशासन में जैसे बता दिया, समाज के विकास के लिए कार्य करने वाली इकाई है जो है वो प्रशासन कहलाती है, करती है। अब जो स्थानीय स्वशासन मैं बार बार जिक्र कर रहा हूं, यहां पर देखिए स्थानीय स्वशासन थोड़ा सा डिफरेंस है। स्थानीय स्वशासन दो प्रकार से बटी हुई है, ठीक। स्थानीय स्वशासन में एक जो भाग है जो आपका ग्राम के लिए यानी गांव के विकास के लिए काम करता है, उसको पंचायती राज के नाम से जाना जाता है, ठीक। स्थानीय स्वशासन में याद रखिएगा, पंचायती राज जो है ग्राम स्तर पर लोकतंत्र की शुरुआत करना या ग्राम स्तर पर उतर कर काम करना या योजनाएं बनाना, ये क्या कहलाएगा? पंचायती राज कहलाएगा। स्थानीय स्वशासन का दूसरा जो भाग है वो नगरीय निकाय है, वो नगर के लिए, नगर के लिए योजना बनाना या वहां पर जाकर कार्य करना ही नगरीय प्रशासन कहलाता है। यानी स्थानीय स्वशासन दो भागों में बटा हुआ है। तो प्रश्न कैसे भी दे, नग, पंचायत, नग, पंचायती राज दे दे, वो भी स्थानीय स्वशासन का है, और नगरीय निकाय भी स्थानीय स्वशासन का ही अंग है, ठीक। तो इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं। तो देखिए स्थानीय स्वशासन, अब मैं स्थानीय स्वशासन बोलूं, पंचायती राज या नगरीय निकाय बोलूं, एक ही चीज है, इसी के अंदर है। तो मैं बोल रहा हूं कि क्या स्थानीय स्वशासन, स्थानीय स्वशासन मतलब शक्तियों का विकेंद्रीकरण, ठीक, शक्तियों का डी मतलब पावर का डी, आपका डिसेंट्रलाइजेशन क्या अभी हुआ है क्या? पंचायत अभी आई है क्या? हाँ, ऐसा व्यवस्था हमारे भारत में पहले नहीं थी क्या? तो जी नहीं, मैं आपको बताना चाहता हूं ऐसी व्यवस्था जो है ये हमारे प्राचीन काल से, इतिहास से ही ये विद्यमान है, ठीक। हमारे जो राजा रहे हैं सौभाग्यवश वो हमेशा शक्तियों को अपने पास स्टोर करके नहीं रखते थे, ठीक है। निरंकुश कुछ मिल जाएंगे ऐसे गिने चुने, बट ज्यादातर जो शासक हैं वो इस बात को समझते थे कि शक्तियों को बांटकर प्रशासन करने से क्या होगा, समाज आगे जाएगा और समाज उन्नति करेगा, ठीक। तो इस तरह से अगर हम इतिहास की बात करें तो सबसे पहले हम ऋग्वेद में अगर बात करें तो ऋग्वेद का प्रशासन अगर आप देखें तो ऋग्वेद में भी शक्तियों को बांटकर अलग-अलग लेवल पर प्रशासन किया जाता है। चलिए आइए देखते हैं, ऋग्वेद को पहले देख लेते हैं। पहले आप हिस्ट्री देखिए, पंचायत की हिस्ट्री अगर स्टार्ट करें तो सबसे पहले ऋग्वेद में देखिए सबसे छोटी इकाई जो प्रशासन की होती थी वो परिवार होती थी, परिवार, ठीक है। परिवार प्रशासन की सबसे छोटी इकाई कौन सी होगी? परिवार, यहां पर प्रशासन होगा। फिर शक्तियों को और बांटा गया है, उसके बाद होता था ग्राम, और ग्राम का मुखिया ग्रामीणी होता था, ये लिखा हुआ है, वंशानुगत पोस्ट होती थी, राजा नियुक्त करते थे। ग्राम का मुखिया कौन होगा? ग्रामीणी। और उसके बाद और बड़ा जो है उससे बड़ा होगा विश, और विश का मुखिया कौन होगा? विशपति, राजा द्वारा नियुक्त किया जाता था, ठीक। और विश के बाद आपका जन होगा, जन का मुखिया गोप, और इसके बाद होगा राष्ट्र, और राष्ट्र का राजन शब्द का प्रयोग है, राजा तो नहीं लिखा है, राजन, राजन वर्ड ऋग्वेद में लिखा है। तो ये देखिए राजा जो है अलग अलग स्तर पर शक्तियों का बंटवारा करके प्रशासन कर रहा है।
तो क्या स्थानीय प्रशासन नहीं हुआ क्या? वही तो पढ़ रहे हैं, जब शक्तियों का बंटवारा किया जाता है लोकल आपका निचले स्तर तक, वही तो स्थानीय स्वशासन। अभी तो समझ क्या है। तो याद रखिएगा ये जो राजा रहे या राजन है, ये ऋग्वेद काल से ही इस बात को समझ रहे हैं कि सत्ता का केंद्रीकरण नहीं होना चाहिए, नहीं तो क्या होगा, चीजें बिगड़ सकती हैं, ठीक है। इसलिए उसने क्या किया है, शक्तियों को बांटकर प्रशासन किया है। तो ये ऋग्वेद में आपको दिखता है, ठीक। तो ये प्रशासन आपको हिस्ट्री से भी लिंक कर लेंगे। इसके अलावा और अगर आप आगे बढ़े तो और आगे आप बढ़ोगे तो देखो एक जो शासन है उसको थोड़ा सा याद रखिएगा, ये आपका है चोल साम्राज्य, ठीक। हमारे अगर भारत की बात करें, देखें चोल, चेर और पांड्य, ये तीन साम्राज्य आपको मिल जाएंगे इधर साउथ में, ठीक है। तीन साम्राज्य तीसरी शताब्दी से लेकर आपका बहुत नौवीं शताब्दी तक ही रहते हैं, चोल, चेर, पांड्य। तो इसमें चोल साम्राज्य जो है, अभी पिक्चर भी आई थी आपका पी एस वन ऐसे करके, तो चोल साम्राज्य को प्राचीन भारत का स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है, इसको याद रखिएगा, ये प्रश्न पूछा जा सकता है। प्राचीन काल में स्थानीय स्वशासन, स्वशासन के जनक कौन कहलाते हैं? इन्होंने पंचायत जैसी व्यवस्था जो है उस समय बना ली थी, साउथ वाले डेवलप, ठीक। तो ये आपकी पंचायत जैसी व्यवस्था जो है ये किसने बनाई थी? तो चोल साम्राज्य ने बनाई थी, ठीक। उन्होंने कैसे बांटा हुआ था? तो उन्होंने प्रशासन को देखिए, ग्राम यानी उस समय पुर कहते थे, उसके बाद नाडु, बरनाडु और साम्राज्य हुआ करता था। नाडु बरनाडु जैसी व्यवस्था थी, जिससे पता चलता है कि उन्होंने भी शासन को, प्रशासन को, शक्तियों को का डिसेंट्रलाइजेशन किया हुआ था, ठीक है। तो याद रखिए प्राचीन काल में स्थानीय स्वशासन के जन्मदाता के रूप में या फिर स्थानीय स्वशासन के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो चोल साम्राज्य को जाना जाता है, ठीक। उसके बाद अगर अगर मौर्य काल में बात करें तो मौर्य काल में भी आपको मिल जाएगा, गुप्त काल में बात करें तो गुप्त काल में भी मिल जाएगा आपके। जैसे जैसे देखिए चाणक्य ने अपने ग्रंथ अर्थशास्त्र में भी ऐसा बताया है कि शक्तियों को राजा के पास निहित नहीं होना चाहिए, शक्तियों का डिसेंट्रलाइजेशन होना चाहिए। अगर राजा निरंकुश निकल जाए तो क्या हो सकता है, तो सारे जो पॉजिटिव और निगेटिव बातें हैं उसने बताई। तो चाणक्य का अर्थशास्त्र में भी ये वर्णन मिलता है कि शक्तियों का केंद्रीकरण ठीक नहीं है। उसके बाद देखिए अगर सल्तनत कार्य यानी दिल्ली सल्तनत की बात करें तो वहां भी मुकद्दम जैसे पोस्ट हुआ करते थे, तो ये भी इससे भी पता चलता है कि हाँ ये ऐसी व्यवस्था पहले से है, नया कंसेप्ट नहीं है। थोड़ा सा अगर आप देखें तो मुगल जो काल है वहां पर ये व्यवस्थाएं खत्म होती दिखती हैं, क्योंकि जो पावर है वो राजा अपने पास केंद्रित रखता है, तो मुगल काल में ये व्यवस्था थोड़ी सी कम हो जाती है। उसके बाद अगर बात करें छत्तीसगढ़ की, थोड़ी सी बात कर लें तो छत्तीसगढ़ में कल, मध्यकाल में आपने कलचूरी पढ़ा है या पढ़ेंगे, तो कलचूरी जो है, कलचूरियों में एक व्यवस्था होती थी जिसका नाम था पंचकुल व्यवस्था। ये थोड़ी थोड़ी एग्जैक्ट पंचायत तो नहीं बोलेंगे, मगर थोड़ी थोड़ी पंचायत से मिलती थी, उसमें न्याय वगैरह संबंधित था, कई लोग थे। तो याद रखिएगा कलचूरियों की जो पंचकुल नामक व्यवस्था है ये पंचायत से मेल खाती है, तो ऐसा नहीं है कि नया कंसेप्ट मैं फिर से दोहरा दूं, ठीक है। तो याद रखिएगा कलचूरियों का कौन सी व्यवस्था है, पंचकुल व्यवस्था जो है पंचायत से मेल खाती है। ये भी प्रश्न हो सकते हैं, पंचायत से पंचकुल ऐसे आ रहा है, ठीक।
इसके बाद थोड़ा सा आते हैं, अब आ जाते हैं अंग्रेजों के पास। देखिए मैं आपको बताऊं, अंग्रेज बिल्कुल भी, वो तो अंग्रेज जो निरंकुश होगा, जिसको जनता की नहीं पड़ी होगी, वो शक्तियों को नहीं बांटेगा, स्पष्ट कर लीजिए। और जो समाज का कल्याण चाहेगा वो क्या करेगा, शक्तियों को बांटकर प्रशासन करेगा, क्योंकि वो अपने पास ज़्यादा शक्तियां होल्ड करके नहीं रखेगा। मैंने जैसे बताया ना, एक कड़ी भी खराब हो गई तो बाकी सब सही रहते हैं, तो वो सब मैनेज हो जाता है। मगर अगर सत्ता का केंद्रीकरण रहेगा तो एक शक्ति खराब तो पूरा सिस्टम ही करप्ट हो गया ना। इसीलिए अंग्रेज जो है शक्तियों के बंटवारे में भरोसा नहीं करते थे। हाँ, मगर क्या हुआ, धीरे धीरे जिनको जहां जरूरत पड़ती थी वहां पर उसको वो अप्लाई करते थे। जैसे मैं आपको बताऊं, 1688 की बात है, ठीक है, 1688 में उन्होंने क्या किया, उनको जरूरत थी तो मद्रास में पहली बार नगर पालिका बनाई, क्योंकि उनको रहना था भाई वहां पर। तो 1688 में मद्रास में पहली नगर पालिका उनकी बनती है। उसके बाद और कहाँ जरूरत पड़ेगी तो कोलकाता में पड़ेगी। तो कोलकाता में 1726 में कोलकाता में नगर पालिका बनाई। नगर पालिका मैंने बता दिया, स्थानीय स्वशासन वाला लिंक कर लेना। हाँ, तो उन्होंने दो जगह बनाई। उसके बाद भूल गए, बोले अब तो हो गया अपना काम हो गया, अपने यहीं से रूल करते हैं, यहाँ पर नगर पालिका बना दिया और हो गया। मगर आप थोड़ा और आगे बढ़े, ठीक, तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है और उनको समझ में आ जाता है कि बुझा जाता है कि हाँ ऐसे तो नहीं चलेगा हमको, ठीक है, शक्तियां तो बांटनी पड़ेगी, प्रशासन करना है, थोड़ा सा विकास का काम करना पड़ेगा, ठीक है, और उधर से संसद से भी लोड आ रहा था। उसके बाद जब प्रशासन होता है तो देखिए अठारह सौ सत्तावन क्रांति के बाद अठारह सौ चौंसठ में स्थानीय स्वशासन की मान्यता दी जाती है कि हाँ स्थानीय स्वशासन करेंगे, मगर शक्तियां नहीं देती है, ए बना दिए विभाग ऐसा कोई और शक्तियां नहीं देंगे। उसके बाद जो है एक व्यक्ति आ जाएगा, लॉर्ड मेयो है ये, मेयो अठारह सौ सत्तर में ये शक्तियों देने की बात कहते हैं कि स्थानीय स्वशासन को शक्तियां भी तो दो ना, ऐसे थोड़े बोल दिया और हो गया, ठीक है, हाँ भाई तुम राजा हो बोल दे मुंह से, ठीक है, मुंह के डीजे ऐसे बोल दो, तो डीजे बनना नहीं तो आपका यार अठारह सौ, इसके बाद जो आएंगे अठारह सौ बयासी में, ये लॉर्ड रिपन को थोड़ा सा याद रखिएगा, आधुनिक भारत में, ठीक, याद रखिएगा दो प्रश्न आए, प्राचीन भारत में पूछ ले तो आपका कौन सा आ जाएगा, प्राचीन भारत में स्थानीय स्वशासन जनक, जनक जो है वो कौन होगा, चोल साम्राज्य आएगा। और आधुनिक भारत में स्थानीय स्वशासन के जनक, ये पूछा हुआ प्रश्न है, ये कौन हो जाएंगे, तो कौन हो जाएंगे, लॉर्ड रिपन हो गए 1882 में। उन्होंने क्या किया, प्रशासन को बांटा, डिसेंट्रलाइजेशन किया। कैसे किया, तो उन्होंने क्या किया, पहले जिला बनाई, इधर लिख देते हैं जिला, और एक तालुका यानी तहसील समझ लो, तालुका, दो चीजें बनाई, जिला और तालुका लिख दिया है। ताल जिला, जिला बोर्ड की स्थापना की, शक्तियों को बांटा, जिला में बांटा, उसके नीचे और क्या बनाया तो तालुका यानी तहसील बनाई, तालुका बोर्ड की स्थापना की, ठीक है। पंचायती राज या स्थानीय स्वशासन का जनक इस आधुनिक भारत में किसे कहा जाता है, लॉर्ड रिपन को कहा जाता है, ठीक है। अंग्रेजों को लॉस हुआ भाई, अब सत्ता का विकेंद्रीकरण कर रहे हो।
तो ये याद रखिएगा लॉर्ड रिपन को थोड़ा सा, मगर प्राचीन भारत हमारा चोल जाए। उसके बाद और आगे अगर बढ़े तो देखिए धीरे धीरे शक्तियां बढ़ती ही है। जैसे और और बातें करें, जैसे हमारे अठारह सौ, सॉरी, उन्नीस सौ सत्रह में, उन्नीस सौ सोलह, सोलह, पंद्रह में आप देखेंगे बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट जी मिलकर होम रूल आंदोलन चलाते हैं। होम रूल मतलब देखो वो भी साउंड करेगा, होम रूल, होम मतलब घर का, रूल मतलब शासन, होम रूल मतलब लोकल ही तो हुआ ना, घर का शासन है। तो घर का मतलब होम रूल आंदोलन चलाते हैं, वो भी अब पावर्स की मांग करते हैं, शक्तियों की मांग करते हैं। उसको माना जाता है अठारह सौ सत-, उन्नीस सौ सत्रह में मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड योजना आती है, जो कि उन्नीस सौ उन्नीस में भारत शासन अधिनियम के रूप में प्रकाशित होती है। और उन्नीस सौ उन्नीस में जो भारत शासन अधिनियम है, यहाँ पर द्वैध शासन की बात की जाती है, डायरेक्ट की बात की जाए, द्वैध शासन में भी सत्ता का विकेंद्रीकरण हमको स्पष्ट रूप से दिखता है। कैसे दिखता है? तो उन्नीस सौ उन्नीस में जो भारत शासन अधिनियम आया उसमें एक हस्तांतरित और एक आरक्षित विषय होते हैं, एक रिजर्व और एक आपका, आपका, अ, ट्रांसफर जो सब्जेक्ट होता है, रिजर्व और ट्रांसफर सब्जेक्ट के रूप में सामने आते हैं। जिसमें आरक्षित जो विषय है वो क्या है, गवर्नर जनरल के पास है, जैसे कि उन्हें उसने क्या रख लिया है, जैसे सुरक्षा रख ली है, डाक रख ली है, पैसे रेवेन्यू रख ली है। जो हस्तांतरित विषय है वो भारतीयों को दे दिए गए, झाड़ू लगाओ बेटा, आप साफ सफाई करो और आपका स्वच्छता पर ध्यान दो, कुछ तो पावर मिला है, मिला तो कम से कम। तो ये द्वैध शासन याद रखिएगा, द्वैध शासन में हस्तांतरित, हस्तांतरित और आरक्षित, आरक्षित दो विषय जो है बनाए गए। हस्तांतरित मतलब जो बांटे गए वो सफाई, स्वच्छता, स्वास्थ्य, ये सब जो है ये आपका हस्तांतरित विषय में बांटे गए, शक्तियां दी गई लोगों को। और उसके बाद आरक्षित विषय जो गवर्नर जनरल के पास होते थे, जैसे डाक हो गया, पुलिस व्यवस्था हो गई, सुरक्षा हो गया, पैसे वैसे हो गए, रेवेन्यू हो गया, ये आरक्षित विषय गवर्नर जनरल के पास होते थे। तो ये भी तो सत्ता का विकेंद्रीकरण दिख रहा है ना। तो उन्नीस सौ उन्नीस में भी भारत शासन अधिनियम के तहत हमको सत्ता का विकेंद्रीकरण यानी स्थानीय स्वशासन की झलक स्पष्ट रूप से दिखती है। यही चीजें उन्नीस सौ पैंतीस में भी कंटिन्यू रहती है भारत शासन अधिनियम में ही। तो उन्नीस सौ पैंतीस का भारत शासन अधिनियम में भी यही सब्जेक्ट आपको दिखता है, बट थोड़ा सा इंप्लीमेंट में थोड़ा दिक्कत हो जाती है, सेकंड वर्ल्ड वॉर वगैरह आ जाता है उन्नीस सौ सैंतीस वगैरह का बाद में, फिर जब चुनाव वगैरह होते तो। उसके बाद देखिए ये तो हो गया हमारे अंग्रेजों का, ठीक, अंग्रेजों में एक आप रिपन याद कर लेंगे तो भी चल जाएगा। अब ये चीज़ें भारतीय भी देख रहे हैं कि सत्ता का विकेंद्रीकरण करने में समाज आगे बढ़ता है, सबकी भागीदारी होती है, सब लोग अपने अपने सुझाव देते हैं अपने विकास के लिए, सही है। गांधी जी को बहुत अच्छे से ये बात समझ में आती थी, सबको आती थी, सब समझते थे कि हाँ ये बहुत अच्छा कंसेप्ट है, ठीक है, ये करना चाहिए, ठीक, ये तो करना चाहिए। अब होता क्या है यहाँ पर समझिएगा, गांधी जी कहते हैं कि अगर भारत का विकास करना है तो गांवों का विकास करना ही पड़ेगा, इसके बिना होगा ही नहीं, क्योंकि हमारी जो उस समय तो 90% या 80%, 80-90% जो जनसंख्या है वो गांव में ही निवास करती थी, यानी गांव का विकास किए बिना आप भारत की कल्पना नहीं कर सकते हैं। गांधी जी ठीक थे।
और लोग भी सहमत थे। मगर आप एक बार सोच के देखिए, लॉजिकल, जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनी, जब संविधान निर्माता सभा बनी, तो अब देखिए चैलेंज क्या है। चैलेंज ये है, ठीक है गांव में रहते हैं, पहली बात यह है कि भारत की ज्यादातर जनसंख्या जो है वो क्या है, वो अशिक्षित है, ठीक है, और उनके हाथ में अगर पावर दे दिया गया, ठीक है, पहली बात तो होगा क्या, होगा क्या, वही हो जाएगा, वही जो जो सामंतवादी व्यवस्था थी, जो पहले राजा रजवाड़ा वाली व्यवस्था थी, वो आ जाएगी। आज भी आप देखते होंगे, उसे जो लिंक देखिएगा, गांव में कई बार सरपंच या जो पंच जो रहते हैं, ठीक है, आपका प्रधान बोलते हैं, सरपंच भी बोलते हैं, तो जो सरपंच रहते हैं वो एकदम राजा जैसे बिहेव करते हैं, जहां पर लिटरेसी रेट थोड़ी कम होती है। पढ़े लिखे में तो जैसे शहरों में तो ऐसा नहीं हो पाता है, बट गांव में आप देखिएगा कई जगह ऐसे सरपंच टाइटल में लिखेगा, ये सरपंच वो सरपंच, ठीक है, सरपंच के बेटे, सरपंच के चाचा, ऐसे करके, ठीक है, और कई गाने भी आए हैं, ठीक है। तो ये ये जो व्यवस्था है वो सोच के देखिए, उस समय अगर आ जाती तो हम जिससे उभरे थे, अंग्रेज जिसको समाप्त किए थे राजा रजवाड़ा वाला सिस्टम, वो फिर से दोबारा रिपीट हो जाता। पहली समस्या ये। दूसरी समस्या एक और थी कि अगर शक्ति दे दिए, ठीक है, तो अब देखिए होगा क्या, जो पाकिस्तान के साथ हुआ, हमने दिल पर पत्थर रखकर उसको अलग किया। कैसे? वो लोग क्यों अलग हुए, उनको भी ये सत्ता चाहिए थी, तो पाकिस्तान ना बने, हमारे हर गांव पाकिस्तान ना बन जाए, इसलिए भी ये व्यवस्था अच्छी तो थी, मगर उस परिस्थिति में, जो परिस्थिति में हम आज़ाद हुए थे उस समय ये सही नहीं थी। तो क्या करें, गांधी जी ने कहा है हल्के तो ले नहीं सकते, ठीक, तो कैसे करें, तो उन्होंने कहा कि एक विकल्प है, एक उपाय है, ठीक, संविधान का एक भाग है, आप आगे संविधान अगर पढ़ते होंगे या जानते होंगे थोड़ा बहुत तो जानेंगे, या नहीं जानते तो बता रहे हैं। भाग चार है, भाग चार में नीति निर्देशक तत्व हैं, directive principle of state policy यानी डीपीएसपी है। इसमें ना सरकार को जनता के लिए क्या क्या अच्छी अच्छी बातें करनी चाहिए वो लिखी हुई है, ठीक है, यानी कल्याणकारी राज्य बनाने के लिए सरकार को क्या क्या नियम बनाते समय देखना चाहिए या सुझाव वहां से पढ़ने चाहिए। मतलब समझ लो ऐसा मोटा मोटी कि एक अच्छा सा ना, जो अच्छी अच्छी लाइनें होती है ना, वो संविधान के भाग चार में लिख दी गई। और जब सरकार कानून बनाएगी ना तो उसको देखेगी कि हाँ ये करना है, ये ऐसे ऐसे करना है, ठीक है, यानी मार्गदर्शक सिद्धांत है। इसको लेकर आप न्यायालय में चैलेंज नहीं कर सकते, ठीक, मतलब न्यायालय नहीं जा सकते, इन्फोर्स नहीं करवा सकते, लागू जबरदस्ती नहीं करवा सकते। तो गांधी जी के जो विचार है बहुत अच्छे थे, सब इसको एक्सेप्ट करते थे कि गांव में को स्थानीय स्वशासन या पंचायती राज लाना चाहिए, मगर अभी की स्थिति में नहीं लाना चाहिए। तो कैसे करें, तो उन्होंने क्या किया, गांधी जी के विचार को आर्टिकल 40, ठीक है, भाग चार के नीति तत्व में अनुच्छेद 40 में जगह दी, जिसको क्या बोला गया, गांधी जी का रामराज या पंचायती राज के नाम से जाना जाता है। उस समय तो नहीं, सरकार जब कानून बनाएगी, जब लगेगा राज्य को या सरकार को कि हमारी परिस्थिति अब सही है पंचायत को यानी स्थानीय स्वशासन को लागू करने के लिए, शक्तियों का बंटवारा करने के लिए हम कंफर्ट है, ठीक है, अब लोग समझदार हैं, तो क्या है उस समय सरकार अलग से कानून बना सकती है और आगे चल के उन्नीस सौ तिरानवे में बनाती भी है, संवैधानिक दर्जा देती भी है, ठीक है। तो अगर भाग चार में कोई चीज़ है, अगर उसको इम्पोज करवाना है, इंप्लीमेंट करवाना है, तो आपको वहां से निकाल कर एक कानून बनाकर संवैधानिक दर्जा देना पड़ता है, ठीक है। तो उन्नीस सौ तिरानवे में बयानवे तिरानवे बनता भी है, तो वो हम आगे जब हम पहुंचेंगे वहां पर तो चर्चा करेंगे। तो इस तरह से ये आपका संविधान में जुड़ तो जाता है बट लागू नहीं हो पाता, ठीक। यहीं पर अब देखिए 1950 की बात है, 1950 में हमारा संविधान तो हो गया, ये बातें भी हो गई।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO.